खबर बिहार में आपका स्वागत है, मैं हूं आपके साथ प्रीति सिंह। जातीय जनगणना आजकल बिहार सियासत में अहम मुद्दा बना हुआ है। इसको लेकर खूब बयानबाजी हो रही है। इस मुद्दे को लेकर एनडीए दो फाड़ हो गई है। एक तरफ जेडीयू है, हम वीआईपी जातीय जनगणना के समर्थन में है, तो दूसरी तरफ BJP में इस मुद्दे पर एकजुटता नहीं दिखाई दे रही। कई नेता जातीय जनगणना के समर्थन में हैं तो कई वरिष्ठ नेता इसका विरोध भी कर रहे हैं। और साथ ही एनडीए के अहम सहयोगी हम के मुखिया और पूर्व सीएम jitan ram manjhi ने जातीय जनगणना पर बड़ा बयान दिया है। मांझी ने जातीय जनगणना का समर्थन किया, विरोध करने वालों को संविधान विरोधी बता दिया। पूर्व सीएम ने भी ट्वीट किया कि जो आज जातिगत जनगणना का विरोध कर रहे हैं वो असल मायने में संविधान और बाबा अंबेडकर के विरोधी हैं। संविधान में सामाजिक और आर्थिक तौर पर पिछड़ों के लिए आरक्षण का प्रावधान है, न कि आर्थिक तौर पर पिछड़ों के लिए। नाम में टाइटल लगा अपनी जाति बताने वालों, आपको जातिगत जनगणना से डर क्यों है, ये सवाल भी उठाया गया है। तो jitan ram manjhi पूर्व सीएम, तो जातिगत जनगणना से आखिर डर क्या है, उन्होंने ये सवाल उठा दिया है। जो आज जातिगत जनगणना का विरोध कर रहे हैं वो असल मायने में संविधान और बाबा अंबेडकर के विरोधी हैं।
लेकिन हम सही तरीके से बोल रहे हैं कि उनका दो चेहरा है, सामने दिखाने का और पीछे करने का कुछ और है। मैंने शुरू में कहा कि जो है नीतीश जी से भी हमने रिक्वेस्ट किया कि बहुत अच्छा बात है कि सब पूरा ऑल पार्टी डेलीगेशन प्रधानमंत्री से मुलाकात करने के लिए जा रहे हैं। उनका हमने शुरू कहा कि आप बात तो रखिएगा, लेकिन कहाँ तक मानेंगे ये कहना मुश्किल है, जिसका अभी तक रिस्पॉन्स नहीं आया।
इससे यही एहसास होता है jitan ram manjhi जी के बयान से कि एनडीए में जो है एक रूपता नहीं है और जाति जनगणना यदि चाहते हैं तो उस पर जो है वो भारतीय जनता पार्टी और narendra Modi जी ध्यान नहीं दे रहे हैं। लेकिन जब आप जाति जनगणना माननीय मांझी जी चाहते हैं तो आप और Nitish Kumar क्या कीजिएगा, ये निर्णय लीजिए। बिहार के लोगों को और देश के लोगों को बरगलाने का काम मत कीजिए।
जब कोई भी विषय माननीय प्रधानमंत्री जी के दरबार में चला गया तो उसके बाद कुछ बचा ही नहीं। और जब माननीय प्रधानमंत्री जी के पास सर्वदलीय लोग गया माननीय मुख्यमंत्री जी के नेतृत्व में, तो कोई बिहार में विषय ही जातीय जनगणना पर अब नहीं बच जाती है।
बेहद जरूरी है कि एक बार तो जातीय जनगणना होनी ही चाहिए और उसकी रिपोर्ट भी प्रकाशित होनी ही चाहिए ताकि स्थिति स्पष्ट हो जाए। यह किसी एक जाति तक सीमित नहीं है, यह सवर्ण हो, पिछड़ा हो, अति पिछड़ा हो, दलित महादलित हो, अल्पसंख्यक हो, हर किसी के पक्ष में यह पूरा मामला है। इस वजह से हमारी पार्टी ने बुलंदी से इस मांग को हमेशा उठाया है।
तो लगातार बिहार की सियासत गरमाई हुई है, जातीय जनगणना को लेकर बयानबाजी हो रही है, एक दूसरे पर निशाना भी साधा जा रहा है। तमाम जानकारी के साथ हमारे संवाददाता आशुतोष हमारे साथ लाइव जुड़ चुके हैं। आशुतोष, अगर अब जो जातीय जनगणना के खिलाफ है वो संविधान के खिलाफ है।
देखिए, स्वाभाविक तौर पर jitan ram manjhi की यही सोच है और मुझे लगता है कि आने वाले समय में जातीय जनगणना पर टकराव और एनडीए में बढ़ने वाला है, क्योंकि आप देखेंगे कि jitan ram manjhi जिस तरह से मुखर हुए हैं, जेडीयू की तरफ से पहले ही इस फेवर में जातीय जनगणना को लेकर के उसके फेवर में बयान दिए जा रहे हैं नेताओं की तरफ से, और दूसरी तरफ आप देखेंगे कि BJP की तरफ से लगातार स्टेटमेंट आ रहा है कि अब आर्थिक आधार पर जनगणना होनी चाहिए, जाति जनगणना का कोई मतलब नहीं रह जाता है।
जी।
हालांकि कुछ BJP के नेताओं का कहना है कि जब मामला प्रधानमंत्री के पास जा चुका है तो फिर जब तक कोई डिसीजन नहीं होता है उससे पहले इस तरह के बयान देने की कोई आवश्यकता नहीं है या फिर ट्वीट करने की कोई आवश्यकता नहीं है। तो ये तमाम चीज़ें हैं जिसको लेकर के ये कहा जा सकता है कि आने वाले समय में एनडीए में तल्खी बढ़ेगी और जो परिस्थितियां दिख रही हैं उसके मुताबिक कई संकेत भी यहाँ पर नजर आ रहे हैं। जी
आशुतोष, सीधे तौर पर यह कहा जाए कि मनभेद और मतभेद दोनों अलग होते हुए नजर आ रहे हैं, यही वजह है कि विचारधारा की लड़ाई भी अब शुरू हो चुकी है।
नहीं, विचारधारा में तो अंतर है ही, विचारधारा कोई सभी पार्टियों की एक जैसी नहीं हो सकती है और यही वजह है कि कई मसलों पर टकराहट भी सामने देखने को मिली थी।
जी।
लेकिन कई मुद्दे ऐसे थे जहां पर जेडीयू की सोच कुछ अलग थी। धारा 370 की बात करें, ट्रिपल तलाक की बात करें, तो यहाँ पर भी जेडीयू BJP से अलग राय रखती थी।
जी।
लेकिन जब सदन में मामला आया, संसद में आया, तब जेडीयू कहीं ना कहीं कह सकते हैं कई जगहों पर प्रत्यक्ष तौर पर या फिर अप्रत्यक्ष तौर पर BJP को सपोर्ट करती ही नजर आई।
हम्म। हम्म।
अब सवाल यह है कि जातिगत जनगणना पर क्या होगा। हालांकि मुख्यमंत्री Nitish Kumar ने अभी तक पत्ते नहीं खोले हैं कि अगर प्रधानमंत्री की तरफ से इनकार हो जाता है तो फिर आगे वो क्या फैसला लेंगे, लेकिन उन्होंने बार बार इसके फेवर में अपनी बातें ज़रूर रखी हैं।
हम्म। हम्म।
हालांकि एक विकल्प ये भी बच जाता है कि अगर केंद्र सरकार इनकार कर देती है जातिगत जनगणना से, तो फिर स्टेट गवर्नमेंट अपने संसाधनों के जरिए जातिगत जनगणना कराए और देखना दिलचस्प होगा, क्योंकि अगर जनगणना की बात करें तो 10 सालों में जनगणना एक बार होती है और अगर केंद्र सरकार जातिगत जनगणना नहीं कराती है तो फिर किस तरह की जनगणना होगी, वो भी देखना दिलचस्प होगा।
जी। जी। हम्म। हम्म।
क्या बीच का रास्ता कुछ निकलता है, उस पर भी सबकी निगाहें टिकी होंगी। तो फैसला प्रधानमंत्री को लेना है और प्रधानमंत्री क्या फैसला लेते हैं उस पर बिहार की सियासत में बहुत कुछ गुना हिसाब किताब कह सकते हैं, गुना गणित कह सकते हैं।
बिल्कुल आशुतोष, और देखने वाली बात होगी, इंतजार सभी को है कि आखिर पीएम क्या फैसला लेते हैं, लेकिन बयानबाजी का सिलसिला लगातार जारी है। शुक्रिया आशुतोष तमाम जानकारी देने के लिए, तमाम अपडेट हम आपसे।